Hello friends, welcome to my channel. देखिए फ्रेंड्स, आज मैं आपके लिए बहुत ही प्यारा सा और सुंदर सा SCALLOPED BORDER का डिज़ाइन लेके आई हूँ। बहुत ही प्यारा सा डिज़ाइन है, जितना देखने में सुंदर है बनाने में उतना ही आसान है। इस डिज़ाइन को आप लेडीज और गर्ल्स के किसी भी प्रोजेक्ट पर डाल सकते हैं। बहुत ही प्यारा सा डिज़ाइन है। इस डिज़ाइन को बनाने के लिए हमें 12 के मल्टीपल फंदे लेके और तीन फंदे एक्स्ट्रा चाहिए तो हमारा डिज़ाइन अच्छे से एडजस्ट हो जाएगा। जैसे पहले बारह गिनिएगा, फिर से बारह, फिर से बारह, फिर से बारह, लास्ट में आपके तीन फंदे होने चाहिए तो डिज़ाइन इस तरह से सेट हो जाएगा। बहुत ही प्यारा सा डिज़ाइन है। सीधी तरफ से ये इस तरह से नज़र आएगा और बैक साइड से ये इस तरह से नज़र आएगा। राइट साइड से बनना शुरू होता है और चौदह सिलाइयों में बन के ये डिज़ाइन कंप्लीट हो जाता है। तो चलिए देखते हैं कि ये डिज़ाइन कैसे बनाया गया है। अगर आपको मेरा ये डिज़ाइन पसंद आए, मेरा बताने का तरीका पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और फ्रेंड्स ग्रुप में शेयर कीजिए। चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को प्रेस कीजिए। तो चलिए देखते हैं कि ये डिज़ाइन कैसे बनाया गया है। तो इस डिज़ाइन को बनाने के लिए मैंने यहाँ पे 12 के मल्टीपल फंदे डाले हैं और तीन फंदे प्लस किए हैं। बारह तीन छत्तीस और तीन उनतालीस, टोटल मैंने थर्टी नाइन यानी उनतालीस फंदे मैंने डाले हैं। फंदे सिंपल डाले हैं और डबल धागे से इस तरह से डाल के अब देखिए यहाँ से पूरी सिलाई को फर्स्ट सिलाई है यहीं से ही बनाना शुरू करेंगे। तो पूरी सिलाई को इसी तरह से उल्टा उल्टा बनाएंगे। इस तरह से पूरी रो को उल्टा उल्टा बुन लीजिए। तो ये फर्स्ट रो उल्टे उल्टे बना के कंप्लीट की इस तरह से। अब आ जाइए रॉन्ग साइड में, यहाँ से फिर से पूरी सिलाई को उल्टा उल्टा बनाएंगे। तो ये हमारी सेकंड सिलाई है यानी दूसरी सिलाई है। इसी तरह से उल्टा बनाते बनाते हुए हम चार सिलाइयाँ बुन लेंगे। तो जैसे ये एक धारी हमारी बन के आई है, दोनों तरफ से ऐसी दो दो धारी हमारी बन जाएंगी, दो लाइनें बनेगी। चार सिलाइयाँ उल्टे उल्टे बना के कंप्लीट की, दोनों तरफ से दो दो धारी हमारी बन के आ गई। अब है पांचवी सिलाई। तो देखिए पांचवी सिलाई को कैसे बनाएंगे। फर्स्ट फंदा एच स्टिच है, इसको उल्टा बनाएंगे, धागा पीछे करेंगे। अब देखिए इस फंदे को लेंगे, ऐसे पलटेंगे और पीछे से सिलाई डाल के दो का एक फंदा ऐसे बनाएंगे सीधा, फिर चार फंदे सीधे, एक दो तीन और चार। चार फंदे सीधे बनाएंगे, धागा अपनी तरफ करेंगे और ये फंदा सीधा जाली डालते हुए। अब देखिए धागा अपनी तरफ करेंगे, फिर से चार फंदे सीधे, एक, दो, तीन और चार। चार फंदे सीधे बनाएंगे। अब फिर देखिए यहाँ पर तीन का एक करेंगे। तो देखिए एच स्टिच फंदे को छोड़ के यहाँ से यहाँ तक बारह फंदों का डिजाइन है, इन्हीं को फिर से रिपीट करेंगे। स्टार्टिंग में हमारा ये हाफ डिजाइन बनता है तो हम यहाँ पर दो का एक करेंगे और सेंटर में ये यहाँ पर पूरा डिजाइन बनता है तो यहाँ पर तीन का एक करेंगे। तो एच स्टिच को छोड़ के इन्हीं फंदों को फिर से रिपीट करेंगे। तो ये तीन फंदे हैं, इन तीन का एक बनाएंगे। इनको सिलाई डाल के ऐसे लूज करेंगे, आगे से सिलाई डाल लेंगे, इस सिलाई पे उतार लेंगे। अब बैक लूप से यहाँ से सिलाई डाल लेंगे, वापस इन्हीं फंदों को इस सिलाई पे ले लेंगे। तो जो बीच का फंदा है वो आगे की तरफ आ जाएगा। यहाँ से सिलाई डाल लेंगे तीन फंदों में और तीन का एक फंदा सीधा बनाएंगे ऐसे। अब देखिए जो यहाँ पर तीन का एक फंदा हुआ है, दो फंदे यहाँ पर कम हुए हैं, तो एक जाली ये यहाँ पर डल गई इस फंदे की, और जो दो का एक किया था ये एक जाली यहाँ पे इस फंदे की, जो यहाँ पे कम हुआ इस जाली से बढ़ गया, जो यहाँ पे फंदा कम हुआ है वो यहाँ पे जाली डल के बढ़ गया। अब फिर से देखिए, फिर से चार फंदे सीधे बनाएंगे, दो, तीन, चार। चार फंदे सीधे बनाने के बाद धागा अपनी तरफ करेंगे, जाली डालते हुए फंदा सीधा बनाएंगे, फिर धागा अपनी तरफ करेंगे, फिर से चार फंदे सीधे, एक, दो, तीन, चार। फिर से तीन फंदों का एक फंदा बनाएंगे। तो ऐसे आगे से सिलाई डाल के थोड़ा सा लूज करेंगे, यहाँ से सिलाई डाल लेंगे, निकाल लेंगे। अभी जो बीच का फंदा है वो आगे की तरफ आ जाएगा और पीछे से यहाँ से सिलाई इसमें डाल के वापस इसी सिलाई पे लेंगे और तीन फंदे लेंगे। ये दो फंदे ये हमने पलटे हैं और एक फंदा ये तीन का एक पीछे से सिलाई डाल के तीन का एक फंदा बनाएंगे इसी तरह से। तो सेकंड रिपीट कंप्लीट हुआ। फिर से तीन फंदे सीधे, चार फंदे, एक, दो, तीन, चार। चार फंदे सीधे बनाने के बाद फिर धागा अपनी तरफ करेंगे। जो यहाँ पे तीन का एक फंदा होता है, यहाँ पर दो फंदे कम होते हैं तो ये जाली डल के फंदा फिर से बढ़ जाता है। तो ये जाली डालते हुए सीधा बनाएंगे। ये फंदा जो यहाँ पर कम हुआ ये जाली डल के बढ़ गया। एक जाली यहाँ डल गई, एक यहाँ डल गई, तो यहाँ पर फंदा कवर हो गया। अब धागा अपनी तरफ करेंगे, ये जाली डालेंगे और चार फंदे सी, ये फंदा सीधा जाली डालते हुए, ये यहाँ पर जाली डाली, फंदा सीधा बनाया, धागे को अपनी तरफ रखेंगे, जाली डालेंगे और चार फंदे फिर से सीधे, एक दो तीन और चार। चार फंदे सीधे बनाने के बाद फिर से यहाँ पर लास्ट में दो का, लास्ट में तीन फंदे बचेंगे तो दो का एक आगे से सिलाई डाल के करेंगे ऐसे, और लास्ट का फंदा एच स्टिच इसको उल्टा बनाएंगे। अब आ जाइए रॉन्ग साइड में। यहाँ से इस डिजाइन में पूरी सिलाइयाँ उल्टी उल्टी बन के डिजाइन कंप्लीट होगा, तो पूरी सिलाई को उल्टा उल्टा बुन लीजिए। ये हमारी छठी सिलाई, छह सिलाइयाँ बन के कंप्लीट हुई। अब आ जाइए सातवीं सिलाई सीधी तरफ। तो फर्स्ट फंदा एच स्टिच है, उल्टा बनाएंगे, धागे को पीछे करेंगे। अब इस फंदे को लेंगे, ऐसे पलटेंगे और पीछे से सिलाई डाल के दो का एक फंदा बनाएंगे ऐसे। अब यहाँ पर तीन फंदे सीधे, एक दो और तीन। अब देखिए ये जाली वाला डिजाइन है, इसको ध्यान से देखिए कैसे बनाएंगे। जो ये डिजाइन डला हुआ है यहाँ पर, इसको डालेंगे तो धागा अपनी तरफ करेंगे, जाली डलेगी, फंदा बढ़ेगा और इस फंदे को सीधा बनाएंगे। तो देखिए जो यहाँ पर फंदा कम हुआ है उस फंदे को हम फिर से जाली डाल के हमने इक्वल कर लिया। अब धागा अपनी तरफ करेंगे। अब देखिए जो ये एक सीधा फंदा है, एक जाली है, इनका दो का एक करेंगे। पहले आगे से लूज करेंगे, धागा अपनी तरफ रखेंगे और दो का एक करेंगे ऐसे। अब देखिए यहाँ पर हमने जो जाली डाल के फंदा बढ़ाया है वो फिर से हमने कम किया, एक जाली एक फंदे दो का एक किया। तो अब फिर धागा अपनी तरफ करेंगे और ये तीन फंदे जाली डालते हुए सीधे बनाएंगे, एक दो तीन। अब फिर से तीन का एक करेंगे तो ये फंदा है जो ये तीन का एक वाला है, एक यहाँ से लेंगे एक यहाँ से, तो इन दोनों फंदों में इस तरह से सिलाई डाल लेंगे, आगे से ऐसे यहाँ से निकाल लेंगे और इसके पीछे से सिलाई डाल के वापस इस फंदे को लेफ्ट नीडल में वापस लेंगे। तो बीच वाला फंदा आगे की तरफ आ जाएगा। ये दो फंदे एक आगे से, तीन फंदे लेके ऐसे तीन का एक पीछे की तरफ से सिलाई डाल लेंगे और तीन का एक फंदा ऐसे बनाएंगे। फिर तीन फंदे सीधे, एक दो, तीन। फिर धागा अपनी तरफ करेंगे और फिर यहाँ पर देखिए धागा अपनी तरफ है, ये जाली वाला फंदा सीधा बनाएंगे। यहाँ पर हमने जाली डाल के फंदा बढ़ाया है। अब देखिए धागा अपनी तरफ करेंगे, ये जो जाली से फंदा बढ़ेगा यहाँ पर एक सीधा है एक जाली है, तो आगे से सिलाई डाल लेंगे और दो का एक करेंगे इस तरह से। जाली भी डल गई और यहाँ पर जो फंदा जाली से बढ़ा है वो फिर से हमने कम किया है, दो फंदों का एक किया है। अब धागा अपनी तरफ करेंगे और तीन फंदे सीधे, एक, दो, तीन। अब फिर से देखिए तीन का एक करेंगे तो आगे से सिलाई दो फंदों में डाल लेंगे, ऐसे निकाल लेंगे और पीछे की तरफ से फिर से सिलाई को वापस डालेंगे तो बीच वाला फंदा आगे की तरफ आ जाएगा। तो देखिए ये यहाँ पर तीन फंदे हैं, इन तीन फंदों में सिलाई डाल लेंगे ऐसे और पीछे की तरफ से सीधा फंदा बनाएंगे ऐसे। फिर से तीन फंदे सीधे, एक, दो, तीन। फिर धागा अपनी तरफ करेंगे। जो ये जाली वाला पैटर्न है इसके साइड साइड में एक एक फंदा बढ़ाना है, जो बीच में फंदे रहेंगे उनका हम दो का एक करेंगे। तो देखिए यहाँ पर हमने फंदा बढ़ाया, जाली डाली। अब धागा अपनी तरफ करेंगे। अब इन दो फंदों का एक सीधा एक जाली, आगे से सिलाई डाल के दो का एक फंदा बनाएंगे। जाली भी डल गई, फिर से दो का एक किया तो फंदा फिर से कम हो गया। ये साइड में फंदा हमारा दोनों तरफ एक एक फंदा जाली डलते हुए बढ़ता जाएगा। फिर से ये तीन फंदे सीधे, ये जाली डाली, फंदा सीधा, एक, दो, तीन। अब तीन फंदे लास्ट में बचेंगे तो दो का एक करेंगे आगे से सिलाई डाल के, एच टीच फंदा उल्टा। तो सातवीं सिलाई बन के कंप्लीट हुई। अब आ जाइए आठवीं सिलाई रॉन्ग साइड में उल्टी तरफ, यहाँ से पूरी सिलाई को उल्टा उल्टा बनाएंगे। ये डिजाइन की आठवीं सिलाई है, पूरी को उल्टा उल्टा बुनाई की आठ सिलाइयां बन के कंप्लीट हुई। अब आ जाइए सीधी तरफ राइट साइड में नौवीं सिलाई में एच टीच फंदे को उल्टा बनाएंगे, धागा पीछे करेंगे, फिर से यहाँ पर देखिए फंदे को लेंगे, ऐसे पलटेंगे और पीछे से सिलाई डालते हुए दो का एक करेंगे ऐसे। अब यहाँ पर दो फंदे सीधे, एक, दो, धागा अपनी तरफ करेंगे। यो देखिए यहाँ पर ये जाली से बड़ा हुआ फंदा है, इसको सीधा बनाएंगे। यहाँ पर सिर्फ एक फंदा सीधा बनाएंगे, धागा अपनी तरफ। अब जो बीच में ध्यान दीजिएगा, ये एक फंदा है एक जाली है, इनका दो का एक करेंगे, इनका दो का एक करेंगे, सिर्फ साइड साइड में दोनों तरफ एक एक फंदा सिंगल बनाएंगे। तो ये धागा अपनी तरफ जाली डाल लेंगे, आगे से सिलाई डाल के दो का एक करेंगे।
फिर धागा अपनी तरफ, फिर से एक सीधा एक जाली, तो दो का एक करेंगे। जो फंदा जाली डाल के हमने बढ़ाया है वही साथ में घटा दिया, दो का एक किया। अब धागा अपनी तरफ, यहाँ पर ये फंदा सीधा, एक फंदा और सीधा, तो जाली डालते हुए दो फंदे सीधे बन गए। फिर से तीन का एक करेंगे, तो ऐसे आगे से सिलाई डाल लेंगे, इन दो फंदों को निकाल लेंगे। अब पीछे से सिलाई डाल के वापस इसी सिलाई पे लेंगे, तो बीच वाला फंदा आगे की तरफ आ जाएगा। अब इन तीन फंदों में सिलाई डाल के पीछे की तरफ से तीन का एक बनाएंगे। अब यहाँ पर दो फंदे सीधे, एक दो, धागा अपनी तरफ। अब ये जाली वाला फंदा है जो, इसको सिंगल बनाएंगे सीधा, एक फंदा सीधा बुना, जाली डाल के धागा अपनी तरफ जाली डालेंगे। अब जो ये बीच में एक जाली एक फंदा एक जाली एक फंदा ऐसे है, तो यहाँ से एक सीधा फंदा लेंगे, एक जाली लेंगे, दो का एक करेंगे। जो जाली डल के फंदा बढ़ाया है वो दो का एक करके फिर से कम कर दिया। धागा अपनी तरफ जाली डाले, फिर से इनका दो का एक करेंगे। अगर दो का एक नहीं करेंगे तो फंदे बढ़ जाएंगे और डिजाइन बिगड़ जाएगा। धागा अपनी तरफ, ये फंदा सीधा जाली डालते हुए, तो ये दो फंदे सीधे, फिर से तीन का एक करेंगे। तो आगे से सिलाई डाल लेंगे, ऐसे निकाल लेंगे, फिर से पीछे की तरफ से दोनों फंदों में सिलाई डाल के वापस इसी निडल पे लेंगे तो फंदा चेंज हो जाएगा। फिर तीन फंदों में सिलाई डाल के बैक लूप से तीन का एक बनाएंगे, फिर से दो फंदे सीधे। अब धागा अपनी तरफ करेंगे, ये जाली वाला फंदा है इसको सीधा बनाएंगे। यहाँ पर एक फंदा हमने बढ़ाना है, जो हम तीन का एक करेंगे तो यहाँ जाली डलेगी, एक यहाँ पे डलेगी, तो ये तीन का एक है, कवर हो जाएगा। अब आगे जो बढ़ाएंगे उसी को साथ में घटाएंगे, तो जाली डाल लेंगे, फिर एक सीधा एक जाली, आगे से सिलाई डाल के दो का एक बनाएंगे। फिर धागा अपनी तरफ, फिर से एक सीधा एक जाली, आगे से सिलाई डाल लेंगे और दो का एक बनाएंगे। फिर धागा अपनी तरफ, दो फंदे सीधे, एक दो। अब आगे से सिलाई डाल लेंगे और दो फंदों का एक फंदा सीधा बनाएंगे। धागा अपनी तरफ, लास्ट का फंदा उल्टा। तो ये नौवीं सिलाई बन के कंप्लीट हुई। अब आ जाइए रॉन्ग साइड में दसवीं सिलाई में, यहाँ से फिर से पूरी सिलाई को हम उल्टा उल्टा बनाएंगे, ऐसे उल्टा उल्टा बुनेंगे। सिलाइयाँ डिजाइन की बन के कंप्लीट हुई। अब आ जाइए ग्यारहवीं सिलाई। तो फर्स्ट फंदा एज स्टिच उल्टा बनाएंगे, धागा पीछे करेंगे, अब इस फंदे को लेंगे, ऐसे पलटेंगे और पीछे से सिलाई डाल के ऐसे दो का एक फंदा सीधा बनाएंगे, फिर एक फंदा सीधा, धागा अपनी तरफ। अब देखिए यहाँ पर आप ध्यान दीजिएगा, साइड साइड में हमने एक एक फंदा जाली डालते हुए बढ़ाना है और जो सेंटर में ये दो दो फंदे नजर आएंगे इनको दो का एक करेंगे। तो यहाँ धागा अपनी तरफ इस फंदे को सीधा बनाते हुए जाली डालेंगे। जो फंदा हमने यहाँ पे घटाया है उसको हमने जाली डाल के कवर कर लिया। अब धागा अपनी तरफ यहाँ जाली डालेंगे, फंदा बढ़ेगा तो यहाँ पर फिर से घटाएंगे, एक सीधा एक जाली, आगे से सिलाई डाल के दो का एक करेंगे। धागा अपनी तरफ फिर से एक सीधा एक जाली, आगे से सिलाई डाल लेंगे और दो का एक बनाएंगे। फिर से धागा अपनी तरफ फिर से एक सीधा एक जाली, तो जाली डल के फंदा बढ़ा, फिर से दो का एक किया तो वापस घट गया। अब देखिए जो यहाँ पर फंदा घटेगा उसको हम यहाँ पे जाली डाल के बढ़ाएंगे। ये जाली डाल के एक फंदा सीधा, अब ये तीन का एक करेंगे, आगे से सिलाई डाल लेंगे और ऐसे लेंगे। अब इसके पीछे से सिलाई डाल के और बीच वाला फंदा अब हमारा आगे आ गया पलट के, यहाँ से सिलाई डाल लेंगे और बैक लूप से ऐसे डाल के तीन का एक सीधा फंदा बनाएंगे। फिर से एक फंदा सीधा, धागा अपनी तरफ जाली डालेंगे। जो फंदा यहाँ पर कम हुआ है तीन का एक, एक फंदा यहाँ से कम हुआ, एक यहाँ से, यहाँ वाला ये जाली डाली है यहाँ पे, और अब ये जाली जो डालेंगे इस फंदे को कवर करेंगे। तो जाली डालते हुए एक फंदा सीधा, धागा अपनी तरफ। अब देखिए ये आपको अलग अलग नजर आएंगे, दो दो फंदों के ये पेयर से हैं, इनका दो का एक करेंगे। ऐसे सिलाई डाल लेंगे और दो का एक, धागा अपनी तरफ, फिर से एक सीधा एक जाली, जाली डालते हुए दो का एक करेंगे। फिर धागा अपनी तरफ एक सीधा एक जाली, तो दो का एक बनाएंगे ऐसे। फिर धागा अपनी तरफ करेंगे, यहाँ पर जाली डालेंगे और ये एक फंदा सीधा। अब तीन का एक करेंगे, यहाँ से एक फंदा जो तीन का एक करेंगे कम होगा वो यहाँ किनारे पे जाली डाल के बढ़ जाता है। तो आगे से सिलाई डाल लेंगे, दो का एक करेंगे। अब फिर पीछे से सिलाई डाल के वापस इन फंदों को इस नीडल पे लेंगे, तो बीच का फंदा हमारा आगे की तरफ आ जाएगा। तीनों में सिलाई डाल लेंगे और बैक लूप से तीन का एक बनाएंगे, फिर एक फंदा सीधा, फिर धागा अपनी तरफ करेंगे, फिर से एक फंदा जाली डालते हुए ये जाली वाला फंदा एक सीधा बनाएंगे, धागा अपनी तरफ। अब फिर से ये दो का एक करेंगे, एक सीधा एक जाली, यहाँ से सिलाई डाल लेंगे और जाली डालते हुए सीधा फंदा बनाएंगे। जाली डालेंगे, डिजाइन डलेगा, फंदा बढ़ेगा और फिर दो का एक करेंगे तो फिर से वापस फंदा कम हो जाएगा, फंदे इक्वल ही रहेंगे। अगर दो का एक नहीं करेंगे तो फंदे ज़्यादा बढ़ जाएंगे। यहाँ पर धागा अपनी तरफ, अब एक फंदा सीधा, अब इसको यहाँ से दो का एक करेंगे, एच टी फंदा उल्टा। तो ये ग्यारहवीं सिलाई बन के कंप्लीट हुई। अब आ जाइए रॉन्ग साइड, उल्टी तरफ बारहवीं सिलाई, पूरी सिलाई को यहाँ से उल्टा उल्टा बनाएंगे। बहुत इजी डिजाइन है, इसको आप लेडीज गर्ल्स के किसी भी प्रोजेक्ट में डालिए, जैसे लेडीज कार्डिगन में, लेडीज जैकेट में, गर्ल्स टॉप में, कुर्ती में, बेबी फ्रॉक में, और आप इसको SCALLOPED BORDER के लिए भी आप इसको यूज करेंगे तो बहुत ही प्यारा सा बॉर्डर भी बन जाएगा। तो यहाँ से पूरी सिलाई को इसको उल्टा उल्टा बनाएंगे। तो डिजाइन की बारह सिलाइयाँ बन के कंप्लीट हुई। अब आज ये सीधी तरफ राइट साइड तेरहवीं सिलाई में, तो इसको उल्टा बनाएंगे, एच स्टिच, धागा पीछे करेंगे। अब देखिए इसको लेंगे, ऐसे पलटेंगे, अब दो का एक करेंगे। अब धागा अपनी तरफ करेंगे, जो दो का एक किया है वो ये जाली डाल के फंदे को बढ़ाएंगे ऐसे, फिर धागा अपनी तरफ करेंगे। अब देखिए यहाँ पर आपको ये अलग से दो दो फंदे नजर आएंगे, तो जाली डालेंगे, फंदा बढ़ेगा, यहाँ पर फिर दो का एक करेंगे तो फंदा इक्वल ही रहेगा ऐसे। फिर धागा अपनी तरफ, फिर से दो का एक करेंगे, जाली डालेंगे, धागा अपनी तरफ, जाली डालेंगे और दो का एक बनाएंगे। फिर धागा अपनी तरफ, एक सीधा एक जाली, आगे से सिलाई डाल के दो का एक बनाएंगे। फिर धागा अपनी तरफ, अब देखिए ये तीन का एक करेंगे, तो आगे से सिलाई डाल लेंगे ऐसे और ऐसे निकाल लेंगे। अब पीछे से सिलाई डाल के वापस इसी सिलाई पे लेंगे और ये तीन फंदे हैं, इन तीन फंदों को लेंगे और पीछे से सिलाई डाल के जाली डालते हुए तीन का एक फंदा बनाएंगे। अब फिर धागा अपनी तरफ करेंगे, फिर से यहाँ पर जाली डालेंगे ऐसे, फिर धागा अपनी तरफ। अब फिर देखिए ये यहाँ पर आपको एक दो तीन चार दो दो फंदे नजर आएंगे, इनको जाली डालते हुए दो का एक करेंगे।
फिर धागा अपनी तरफ फिर से जाली डालते हुए दो का एक करेंगे। जाली डालेंगे, फंदा बढ़ेगा, दो का एक करेंगे, फंदा फिर से इक्वल हो जाएगा और डिजाइन अच्छे से बन जाएगा। ध्यान से यहाँ पर सेंटर में दो का एक करेंगे, सिर्फ फंदा हमारा दोनों तरफ एक एक फंदा साइड में बढ़ेगा। यहाँ पर फंदा बढ़ेगा। अब धागा अपनी तरफ करेंगे, जाली डालेंगे और ये अब तीन फंदे हैं तो तीन का एक बनाएंगे। आगे से सिलाई डाल लेंगे, लेंगे वापस इसी सिलाई पे करेंगे, बीच वाला फंदा आगे आ जाएगा। तो ऐसे तीन का एक जाली डालते हुए करेंगे ऐसे, तो ये यहाँ पर डिजाइन बन जाएगा। अब धागा अपनी तरफ तीन का एक किया, एक जाली यहाँ पे डाल दी, एक जाली ये डल जाएगी, तो फंदा कवर हो गया। अब धागा अपनी तरफ जाली डालेंगे, फंदा बढ़ेगा तो फिर से दो का एक करेंगे, ऐसे दो का एक, धागा अपनी तरफ फिर से दो का एक करेंगे, फिर धागा अपनी तरफ फिर से एक फंदा एक जाली, तो दो का एक करेंगे। फिर धागा अपनी तरफ फिर से एक सीधा एक जाली, दो का एक बनाएंगे। धागा अपनी तरफ, अब देखिए यहाँ पर धागा अपनी तरफ जाली डालेंगे, यहाँ पर दो का ये जाली डलेगी, फंदा बढ़ेगा तो यहाँ से सिलाई डाल के दो का एक करेंगे, फिर से फंदा कम हो जाएगा। धागा अपनी तरफ एक फंदा उल्टा। तो डिजाइन की तेरहवीं सिलाई बन के कंप्लीट हुई। अब आज ये डिजाइन की चौदहवीं सिलाई, तो यहाँ से पूरी सिलाई को हम उल्टा उल्टा बना लेंगे। पूरे ही प्रोजेक्ट में इस डिजाइन में बैक साइड से सभी सिलाइयाँ उल्टी उल्टी बन के कंप्लीट होंगी। डिजाइन की चौदह सिलाइयाँ बन के कंप्लीट हुई और डिजाइन भी हमारा कंप्लीट हो गया। तो देखिए बहुत ही प्यारा सा डिजाइन इस तरह से डला है, बहुत ही सुंदर डिजाइन बनेगा। आप इसको किसी भी कलर में डाल सकते हैं। बहुत ही सुंदर सा डिजाइन ये बन के आया है। जितना देखने में सुंदर है, बनाने में उतना ही आसान है। अगर आपको मेरा ये डिज़ाइन पसंद आया हो, मेरा बताने का तरीका पसंद आया हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिए, फ्रेंड्स ग्रुप में शेयर कीजिए और चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को प्रेस कीजिए ताकि आने वाली वीडियोज के नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले देखने को मिलते रहें। और कमेंट सेक्शन में बताइएगा कि आपको हमारा ये डिज़ाइन कैसा लगा और मेरा बताने का तरीका आपको कैसा लगा। Thank you.